नमस्कार दोस्तों, मैं आपको अपने चैनल share knowledge पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे कि हमारे राज्य के chief minister कैसे अपना पदभार संभालते हैं और कुछ प्रमुख कार्य जो उनके द्वारा पूर्ण किए जाते हैं उनके बारे में भी जानेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। मुख्यमंत्री का स्थान किसी भी राज्य में सर्वोच्च स्थान होता है और हम मुख्यमंत्री के स्थान की तुलना अपने देश के प्रधानमंत्री के स्थान के साथ कर सकते हैं। हमारे राज्य के मुख्यमंत्रियों को वहाँ के Governor के द्वारा शपथ ग्रहण करवाया जाता है। राज्य में दूसरे मंत्रियों को मुख्यमंत्रियों के परामर्श पर Governor शपथ ग्रहण करवाते हैं। साधारण तौर पर किसी भी राज्य में वहाँ के विधान परिषद में बहुमत दल के नेता ही मुख्यमंत्री के पद पर बैठते हैं और Governor मुख्यमंत्री के साथ उनके सेक्रेटरी को भी शपथ ग्रहण करवाते हैं। उनके वेतन की निर्णय भी विधानसभा में ही लिया जाता है। आइए अब chief minister का दूसरे मिनिस्टर के साथ संबंधों पर चर्चा करते हैं। chief minister सदैव दूसरे मिनिस्टर के साथ संबंध में रहते हैं और विभिन्न विषयों के संबंध में जानकारी एकत्रित करते रहते हैं। chief minister के परामर्श पर ही Governor दूसरे मिनिस्टर्स को शपथ ग्रहण करवाते हैं। वह कभी भी किसी भी मिनिस्टर को रिज़ाइन करने के लिए कह सकते हैं या Governor के द्वारा उनसे रिज़ाइन करवा सकते हैं। जब भी मिनिस्टर्स की मीटिंग बुलाई जाती है तो उसकी अध्यक्षता chief minister के द्वारा ही किया जाता है। chief minister ही दूसरे मंत्रियों को उनके सारे कार्यभार के बारे में बताते हैं और उन्हें उस कार्य को किस प्रकार संपन्न करना है इसके विषय में भी समझाते हैं। chief minister अपने पद से इस्तीफ़ा देकर मंत्री सभा को भंग कर सकते हैं। अब हम chief minister और Governor के साथ उनके संबंधों पर चर्चा करेंगे। मुख्यमंत्री ही मंत्रिसभा और Governor के बीच के चर्चा माध्यम होते हैं। मुख्यमंत्री अपने सरकार के कार्यों से संबंधित सभी जानकारी Governor को देते हैं। अगर Governor को इससे अतिरिक्त भी कोई जानकारी चाहिए होती है तो मुख्यमंत्री उन्हें उन सारी बातों की भी जानकारी देते हैं।
साथ ही साथ गवर्नर और मुख्यमंत्री और भी बहुत सारे बातों पर चर्चा करते हैं, जैसे कि इन्हें अटॉर्नी जनरल ऑफ स्टेट नियुक्त किया जाए, किन्हें चेयरमैन ऑफ इलेक्शन कमीशन नियुक्त किया जाए और किन्हें chairman of state public service commission नियुक्त किया जाए। इन सब विषयों पर भी मुख्यमंत्री अपनी राय गवर्नर को देते हैं और गवर्नर उनके इन राय पर विचार भी करते हैं। इस प्रकार किसी भी राज्य के कार्य संचालन के लिए गवर्नर और मुख्यमंत्री के बीच संवाद माध्यमों का अच्छा होना आवश्यक है। मुख्यमंत्री के परामर्श पर ही गवर्नर विधानसभा के आयोजन का समय निर्धारित करते हैं और उन्हीं के परामर्श पर ही वह इसकी समाप्ति के समय सीमा को भी निर्धारित करते हैं। विधानसभा में ही मुख्यमंत्री अपनी सरकार की सारे कार्यों की सूची प्रस्तुत करते हैं। वह अपने सरकार की उपलब्धियों को भी विधानसभा में सबको बताते हैं। इस प्रकार मुख्यमंत्री पार्टी का भी श्रेष्ठ नेता होता है, राज्य का भी श्रेष्ठ नेता होता है और उस राज्य के सभी कार्यों, सभी मंत्रालय का भी श्रेष्ठ नेता होता है। धन्यवाद आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।